हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम इस वीडियो में MBA CET के एडमिशन प्रोसेस के बारे में हम देखने वाले, प्रोसेस जानने वाले हैं। रिसेंटली अभी DTE का नोटिस आया फॉर द CAP Rounds, तो जो भी प्रोसेस है उसकी आगे की क्या भी जो भी रहने वाला है वो हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो बहुत सारे स्टूडेंट के क्वेरीज है तो वो सब हम देखने वाले हैं। ये वीडियो बहुत प्रिसाइज रहेगा, प्रिसाइजली बात करूंगा, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, तो आप पूरा देखिए, आपको अच्छी खासी जानकारी इसमें मिलेगी और बहुत अच्छी क्लैरिटी आएगी। ओके, तो क्या-क्या हम देखने वाले हैं इस वीडियो में, एडमिशन प्रोसेस जनरल, उसके डेट्स क्या-क्या है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, डॉक्यूमेंट्स कौन से कौन से लगने वाले हैं, डॉक्यूमेंट्स अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो what to do, type of candidature क्या है, frequently asked question, cap round 1 2 का प्रोसेस कैसा रहेगा, कितने ऑप्शंस फिल कर सकते हैं, क्या क्या नहीं, उसमें auto freeze क्या होता है, बेटरमेंट ऑप्शन क्या है, फ्लोट क्या है, ठीक है ना, ये सब बहुत कंफ्यूजन है इसमें। So that all the things we are going to cover. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं एडमिशन प्रोसेस के बारे में। देखो अभी ये पूरा प्रोसेस का फ्लो इसमें यहाँ पर मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है ना, what is the flow of the process, सबसे ज़रूरी uh, ये प्रोसेस है। तो यहाँ पर मैंने डेट्स भी मेंशन किए हैं, ठीक है। तो देखो अभी सबसे पहले online registration and documents upload, तो आने वाले स्लाइड्स में इसके बारे में हम डिटेल और जानने वाले हैं, ठीक है ना। तो online registration and documents upload, उसका जो डेट है वो है एट से थर्टीन दिसंबर 2020, ठीक है। तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है, आपका जो भी लॉगिन आईडी पासवर्ड है जो कि आपने एग्जाम के टाइम पर जो क्रिएट किया था उसी से आपको लॉगिन करके या ऑनलाइन रजिस्टर करना है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। वो क्या है वो हम आगे के स्टेज में देखते हैं, आगे के स्लाइड में। ओके, बट आप थर्टीन दिसंबर तक रुकिए मत। आप मान लो कि अभी कल विंडो ओपन हुआ है एट्थ, एट्थ ऑफ दिसंबर को, so today is the ninth of December, तो आप कल तक ये प्रोसेस कर दो, क्योंकि अगर आपका कुछ क्वेरीज आई तो वो वापस आएगा, तो आपको you will have a time, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस है verification by e scrutiny online. तो लास्ट ईयर तक आपको वेरिफिकेशन के लिए सेंटर पर जाना होता था, बट अभी सेंटर पर जाना नहीं, एआरसी सेंटर उसे बोलते थे, अभी वहां नहीं जाना है, आपको ई स्क्रूटिनी करके आ, मतलब ऑनलाइन होगा ये, आपको बस सबमिट करना है। ये स्टेज में सबमिट हो गया कि they will online check और वेरीफाई, तो वहां पर डॉक्यूमेंट्स आपको वेरीफाई किए जाएंगे, आपके ओरिजिनल के साथ तो नहीं कर सकते, बट जनरल वेरिफिकेशन होगा ये, ओके, वो जो कि ऑनलाइन होने वाला है, उसके ये डेट्स है, ठीक है। तो अगर कुछ क्वेरी है, मान लो कि किसी का कुछ नाम में गड़बड़ है, कुछ डेट्स में कुछ कम ज़्यादा है, कुछ मार्क्स में कम ज़्यादा है, इस टाइप का वेरिफिकेशन होगा। उसमें अगर कुछ डाउट डिफिकल्टी है या कुछ एरर है, तो एरर के लिए ये आपका एप्लीकेशन आपके पास वापस आएगा। तो उसका देखो आपके पास फिर ये एरर रेक्टिफिकेशन, मतलब आप उसको एडिट कर सकते हो थर्ड स्टेज में।
Edit and submit the application, तो उसके लिए आपके पास दो ही दिन है, ट्वेल्व एंड थर्टीन दिसंबर, ठीक है। मतलब यहाँ पर आपको एट टू थर्टीन दिसंबर तक ही ये पूरा प्रोसेस करना है सारा, तो इसलिए आप जल्दी एप्लीकेशन प्रोसेस कर दीजिए, सबमिट कर दीजिए। अगर इनकेस कुछ एरर आता है तो you will have a time to rectify it, मतलब लास्ट मोमेंट पे आपकी भागदौड़ नहीं होगी, ठीक है। ये होने के बाद आपका प्रोविजनल मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होगा सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को। आ, और इसके बाद कुछ अगर ग्रीवियंसेस है, मान लो कि किसी के मार्क्स परसेंटाइल में अगर कुछ किसी, किसी, किसी को डाउट डिफिकल्टी है, कैटेगरी में कुछ प्रॉब्लम हो, तो उसे ग्रीवियंसेस कहते हैं, तो वो सॉल्विंग होगा, ठीक है, जो भी होगा तो तो सेवनटीन एटीन दिसंबर तक ये उसका विंडो ओपन रहेगा। You can on email, sorry online ही उसका सब प्रोसेस होगा। अगर इन केस कुछ आपको लगता है uh, कि कुछ सही है सही नहीं है जो भी है, तो you can uh, <clears throat> आपको रिप्लाई, आप उनको रिप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। सेवनटीन एटीन दिसंबर है, ओके। उसके बाद ट्वेंटी दिसंबर को फाइनल मेरिट लिस्ट जारी होगा। Then actual process of CAP round one will start. CAP round one twenty first to twenty third December तक है, और फिर उसके बाद ये खत्म होने के बाद ये प्रोसेस हम पूरा जानने वाले, सबसे ज़्यादा ज़रूरी कैप राउंड वन का प्रोसेस है, आगे वाले स्लाइड्स में वो आएगा। Provisional college allotment CAP round one के थ्रू ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को फाइनल अलॉटमेंट कैप राउंड वन का। जिनका कैप राउंड वन में एडमिशन नहीं लिया वो कैप राउंड मतलब ये एडमिशन के लिए टाइम दिया है। देन कैप राउंड टू का ये टाइम है, आप नीचे देख सकते हो डेट्स। देन इस बार दो ही कैप राउंड्स है, ठीक है ना। कॉमन जो भी प्रोसेस है उसके लिए सिर्फ दो ही राउंड है। तो लास्ट ईयर तक क्या होता था, तीन तीन राउंड्स होते थे, तो अभी इस बार दो ही राउंड्स है, ओके। दो राउंड में आपको एडमिशन कंफर्म करना है, ओके। और जिनको भी कैप राउंड टू में भी एडमिशन नहीं मिलता है, then they can go to the institute directly, और वहां पर वो इंस्टीट्यूट लेवल पर अपना एडमिशन कर सकते हैं, ओके। तो दो ही राउंड है, ठीक है। तो इंस्टीट्यूट लेवल के लिए ये जनवरी आ जाएगा और फोर्थ ऑफ जनवरी से कॉलेज आपके स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो दिस इज द प्लानिंग. और इसमें आपको ये डेट्स अभी जो नोटिस आया उसके तहत ही ये सारे डेट्स है। आप वेबसाइट चेक करते रहिए, वेबसाइट मैंने लास्ट में दिया है कौन सा वेबसाइट है। इनकेस अगर कुछ चेंजेस होते हैं, कुछ भी होता है तो वहाँ पर डीटी की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, okay. So keep checking the website. देखो अभी हम प्रोसेस डिटेल में देखते हैं ज़रा। देखो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसा होता है, ओके। तो यहाँ पर ये जो कटआउट है, ये मैंने जो नोटिस आया है अभी एट्थ ऑफ दिसंबर को, उसी का ये कटआउट है, ओके। तो यहाँ पर महा सी ई टी डॉट ऑर्ग में आपको <clears throat> रजिस्टर करना है, ठीक है ना, रजिस्टर करना है online to participate in the CAP round. देखो देखो जिन्होंने सी ई टी दी है वो सारे के सारे स्टूडेंट कैप राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करते, जिनको एडमिशन नहीं लेना है वो नहीं पार्टिसिपेट करेंगे कैप राउंड में, तो फिर आपका मेरिट रैंक जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसीलिए अलग से ये रजिस्ट्रेशन होता है, जिनको भी पार्टिसिपेट करना है कैप राउंड में, एडमिशन इनको लेना है वो लोग अप्लाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो ओ एम एस स्टूडेंट है, मतलब जिनको ऑल इंडिया कोटा में एडमिशन लेना है, जो जिन्होंने सीईटी महाराष्ट्र सीईटी नहीं दी है, वो कैट और सीमैट के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। दो ही एग्जाम्स इस बार एलिजिबल है। कैट का स्कोर और सीमैट का स्कोर के ऊपर आप MBA CET के थ्रू कैप राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके लिए आपको कैटेगरी वाइज ये फीस देनी होगी 1800 और ये इस प्रकार से जो भी आप कैटेगरी में आते हो इसमें उस प्रकार से। जिन्होंने MBA CET की एग्जाम दी है और जो MBA CET के लिए ऑलरेडी थाउजेंड रुपीज़ जनवरी मंथ में पेड कर चुके हैं, उन्हें ये वापस से पेड नहीं करना है। ओके, जिन्होंने MBA CET नहीं दी और जो कैट और सीमैट के थ्रू एडमिशन लेने वाले हैं, सिर्फ उन्हीं को ये फीस पेड करना है। यहाँ पर ये सब लिखा है, not required to pay the fees वगैरह, ये आप पढ़ लेना एक बार, ठीक है। देखो अभी टाइप ऑफ कैंडिडेचर क्या होता है, ये भी इसमें भी बहुत सारे स्टूडेंट को थोड़ा सा डिफिकल्टी है। Type A is very simple, मतलब जिनका एजुकेशन जो महाराष्ट्र में हुआ है और जिनके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है महाराष्ट्र का, वो टाइप ए कैंडिडेट है, ठीक है। जो टाइप ए कैंडिडेचर में नहीं आते, जो इस कैटेगरी में फिट नहीं आते, उनके लिए टाइप बी है। तो टाइप बी किसके लिए है, देखो टाइप ए में जो नहीं आते बट जिनके father mother domicile of Maharashtra है और जिनके पास महाराष्ट्र का डोमिसाइल का सर्टिफिकेट है, वो टाइप बी आ गए, ठीक है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो महाराष्ट्र के वो टाइप ए में ही आ जाएंगे। ओके, टाइप सी जो टाइप ए और टाइप बी दोनों में नहीं आते और <clears throat> जिनके father mother government of India के एम्प्लॉय है और जो कि महाराष्ट्र में पोस्टेड है, father mother government of India के एम्प्लॉय है और जो कि महाराष्ट्र में पोस्टेड है, वो टाइप सी है। और भी कुछ एक दो कंडीशंस है तो वो आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है। टाइप डी जो क्या है, तो टाइप ए बी सी जो तीनों में भी नहीं आते बट जिनके father mother government of Maharashtra के एम्प्लॉयज है और गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के रिटायर्ड एम्प्लॉयज है, वो टाइप डी में आ जाएंगे, ठीक है। टाइप ई में थोड़ा अलग प्रकार का है, कर्नाटक और महाराष्ट्र का डिस्प्यूटेड एरिया, वहाँ रहने वाले वगैरह वगैरह उनके बारे में ही है, तो आप एक बार डिटेल में पढ़ लेना, ठीक है। इसके सबसे ज़्यादा ज़रूरी type A and type B है, तो आपको ये I hope ये क्लियर हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट वाला देखते हैं कि डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं आपको, तो ऑल ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको स्कैन करने हैं, ठीक है ना, स्कैन करके आपको अपलोड करने हैं ये सारे। ओके, तो ये स्कैनिंग के बारे में देखो, general scan and upload, JPG और जीआई फॉर्मेट में ये चाहिए, उसका रेजोल्यूशन स्कैनिंग के लिए ये वाला चाहिए, और फाइल साइज मैक्सिमम वन डॉक्यूमेंट की अप टू वन एम बी। ये सारा आप जहाँ पर भी स्कैन करेंगे, आप नेट कैफे में जाते हैं तो आपको स्कैन करके सब कुछ मिल जाएगा, तो वहाँ पर ये सब आपको वो स्कैन करके दे देंगे, उसे आप ये बोलेंगे तो ओके ठीक है। अभी डॉक्यूमेंट्स कौन से कौन से लगने वाले, देखो जो सारे सबके लिए ये तो कॉमन डॉक्यूमेंट्स है, ये वाले जो यहाँ लिखे हैं, ये सारा मैंने वो नोटिस से ही कटआउट लिया है। देखो टेंथ का ट्वेल्थ का मार्कशीट, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन मतलब ग्रेजुएशन वाला आपका मार्कशीट, सीईटी का स्कोर कार्ड, मार्कशीट वगैरह, इसके ये अभी सीईटी का स्कोर कार्ड वगैरह नहीं आता है, ठीक है, तो आपका लॉगिन करेंगे तो वो आपका स्कोर आ ही जाएगा वहाँ पर, ओके। तो फिर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट और इंडियन नेशनलिटी, ये सबको चाहिए कंपलसरी, ओके। इसके बाद टाइप ए कैंडिडेचर मतलब वो महाराष्ट्र के डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा, या तो फिर ये और है देखो ऑब्लिक है यहाँ पर, बर्थ सर्टिफिकेट, लिविंग सर्टिफिकेट मतलब आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन चाहिए, that is the purpose, okay. Type B भी सेम केस है यहाँ पर, उनके फादर मदर का डोमिसाइल वगैरह चाहिए कैंडिडेट का, या तो फादर मदर का टाइप बी और टाइप सी, बाकी आप पढ़ सकते हो। आया ध्यान में आपको क्या चीज़ है ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट वाला देखते हैं। <clears throat> इसके अलावा जो टाइप ए बी सी है ये तो सारा हो गया टाइप वाइज, ओके। तो इसके अलावा जो रिजर्वेशन में आते हैं, मान लो कि ओबीसी में है, ठीक है, other backward class belonging to S C S T, OBC नहीं एस सी एस टी में जो आते हैं उनको क्या लगने वाला है, in addition to the previous certificates, caste certificate एक लगेगा और ट्राइब वैलिडिटी और कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट लगेगा, किसको, एस सी एस टी के लिए, ओके, ठीक है। जो लोग ओबीसी, वीजे, एनटी और एसबीसी में आते हैं उन्हें कास्ट सर्टिफिकेट भी लगेगा, कास्ट वैलिडिटी भी लगेगा और नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट भी लगने वाला है compulsory. Validity, non criminal certificate की वैलिडिटी 31 मार्च 2021 तक होनी चाहिए। ये इनकम के ऊपर होता है, इसलिए ये आपको हर बार रिन्यू करना पड़ता है, तो आपकी वैलिडिटी आप एक बार चेक कर लो, ओके। और जो ईडब्ल्यूएस में आते हैं उनको ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट चाहिए। अभी बहुत बार अभी क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट ने अभी अभी रिसेंटली ये बनाने के लिए दिया है, या बहुत सारे स्टूडेंट का अप्लाई तो किया बट अभी तक आया नहीं, तो what you can do, तो डीटीए ने क्या प्रोविजन किया है कि आपके पास जो आपने अप्लाई किया है उसका आपके पास रिसीट होगी, ठीक है ना, वो रिसीट आपको स्कैन करके अपलोड करना है, उसमें लिखा होगा कि you have applied for caste validity और नॉन क्रिमिनल और ईडब्ल्यूएस, तो उसका रिसीट आपको अपलोड करना है अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे। और मेक श्योर कि आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो भी है वो आपका 29 दिसंबर तक आ जाए। 29 दिसंबर मतलब जब भी एक्चुअल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा कॉलेज के एडमिशन के टाइम पे, फाइनल एडमिशन कॉलेज में जाकर आपको करना होता है, तो 29 दिसंबर 2020 तक आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट आ जाना चाहिए। This date is mention in the notice, ठीक है ना, नोटिस में ही मेंशन किया है वो, तो ये आपको मेक श्योर करो कि यार तब तक आपका आ जाए। आप फॉलोअप ले लो, ये एप्लीकेशन प्रोसेस हो गया, रिसीट अपलोड कर दी, तब तक आप फॉलोअप ले लो आप ऑफिस में जाके जहाँ पर भी आपने अप्लाई किया, ठीक है। I hope कि ये सब आपको क्लियर हो गया है, ओके।
ठीक है। <clears throat> तो अभी ये प्रोसेस जो कि हमने अभी देखा, ठीक है, प्रोविजनल, तो फिर ये सब हो गया। तो उसके बाद वो स्क्रूटिनाइज करेंगे, जो भी आपका ई स्क्रूटिनाइज करेंगे, ये फर्स्ट स्टेज हमने देखा, ये स्क्रूटिनाइज करेंगे जो भी है वो, ओके। फिर रिवर्ट बैक करेंगे, आपको कुछ रहेगा तो आप एडिट कर लेना उसको, और प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आपकी आ जाएगी। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आया तो उसके बाद फिर ये अगला विंडो खुलेगा और फाइनल मेरिट लिस्ट। तो अभी cap round 1 में कैसे करेंगे, ठीक है, cap round 1 में क्या रहेगा, देखो अभी cap round 1 में आपका अलॉटमेंट कैसा होगा। तो जब भी ऑनलाइन एप्लीकेशन हम करते हैं, ऑनलाइन अप्लाई आपको करना होगा, विंडो खुलेगा, आपको कॉलेज की लिस्टिंग आएगी, तो कॉलेज के लिए आपको सबको लिस्ट देना होगा। आपका मेरिट लिस्ट आने के बाद जो मेरिट लिस्ट है वो कैटेगरी वाइज और जनरल ओपन दोनों प्रकार के मेरिट लिस्ट आते हो, तो आपको प्रीफरेंसेस देने होंगे। तो प्रीफरेंसेस आपके मिनिमम 1 ऑप्शन या प्रीफरेंस जो भी है मिनिमम 1 और मैक्सिमम 300 आप प्रीफरेंस दे सकते हो। तो एक प्रीफरेंस किसे बोलेंगे, फॉर एग्जांपल आपने पुणे का पुम्बा कॉलेज अगर दिया तो मार्केटिंग इन पुम्बा इसे बोलेंगे एक option, marketing sorry finance in Pumba ये हो गया सेकेंड ऑप्शन, और एचआर इन पुम्बा ये हो गया थर्ड ऑप्शन। मतलब ब्रांच और स्ट्रीम एंड कॉलेज मिला के एक ऑप्शन होता है। आया ध्यान में आपको कैसा है तो इस टाइप के अप टू 300 जो कि बहुत अच्छे खासे बहुत ज़्यादा ऑप्शन है ये, ये आपको देने होंगे। तो आपने ये कॉलेज जो भी आपको आपके स्कोर के हिसाब से आपको जो भी सूटेबल कॉलेजेस है वो आप दे सकते हो। ओके, तो उसके बाद <clears throat> इसमें अलॉटमेंट कैसा होता है, ठीक है। ये होने के बाद मान लो आपने सबमिट कर लिया, फिर जब भी आपको कॉलेज अलॉट होगा तो मान लो कि आपने जो फर्स्ट ऑप्शन दिया है, अभी कैप राउंड का अलॉटमेंट प्रोसेस है, ये क्या है अलॉटमेंट। अलॉटमेंट कैसे होता है, अभी कॉलेज कौन से देना है, उसका सीरियल ऑर्डर क्या होना चाहिए, वो मैं Telegram Channel है अपना, तो वहाँ पर मैं पोस्ट कर दूंगा which are the good colleges, तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा वीडियो के, ठीक है। तो सीट्स अगर मान लो कि आपका पहला ऑप्शन आपको मिलता है, जो फर्स्ट ऑप्शन आपने दिया था 300 में से, वो फर्स्ट अगर आपको मिलता है cap round 1 में, तो ये अगर होता है तो अपने आप आपको वो कॉलेज मिल जाएगा। auto freeze उसे बोलते हैं, मतलब आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, आपको कंपलसरी वो कॉलेज में एडमिशन लेना ही है। अगर आप एडमिशन नहीं लेते हो तो आप प्रोसेस से बाहर हो जाएंगे। ओके, ये क्लियर हो गया। अगर फर्स्ट, ओनली फर्स्ट चाहिए, देखो यहाँ पर क्लियर कट मैंने लिखा भी है, seat as per the first preference मिलता है तो अपने आप फ्रीज हो जाएगा और आपको एडमिशन लेना होगा। देखो confirm the admission not eligible for the further rounds, ठीक है, आपको एडमिशन कंफर्म करना होगा। ऑनलाइन थाउजेंड रुपीज पेड करके, सीट रिजर्व बोलते हैं इसको, ऑनलाइन थाउजेंड रुपीज पेड करना है और बाद में कॉलेज में जाकर आपको बचा हुआ फीस पेड करेंगे जो भी आपको कॉलेज मिला है वो, और फिर आप, आपका एडमिशन हो गया, ऐसा है, ठीक है। तो इसीलिए आप जब भी फर्स्ट ऑप्शन जो डालेंगे तो वो एकदम अच्छा कॉलेज ही डालना है, ठीक है ना। अच्छा कॉलेज, मान लो कि आपको अगर वो कॉलेज मिलता है तो आप 100% ले ही लेंगे, दूसरे ऑप्शन के बारे में नहीं सोचेंगे, ठीक है। ओके, आगे का देखते हैं। अभी देखो, अगर मान लो कि seat other than first preference, मान लो कि आपको कॉलेज मिला सीट अलॉट हुई, बट वो जो फर्स्ट प्रेफरेंस था वो नहीं मिला आपको, मान लो थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो भी है वो बात का फर्स्ट छोड़ के और कोई भी मिला ऐसा, तो आपके पास चॉइस है, आप क्या कर सकते हो। देखो अगर आपको जो भी कॉलेज मिला है सीट एक्सेप्ट, एक्सेप्ट कर लो वो सीट, ठीक है। अगर मान लो कि आपको पहला ऑप्शन दिया था वो आपको नहीं मिला, जे बी I am S मान लो डाला आपने, वो आपको नहीं मिला, सेकेंड आपको मिल गया मान लो पुम्बा कॉलेज, और आप चाहते हो कि चलो यार मैं ये ले लूंगा, तो accept the seat and self freeze. Self freeze आपको ऑप्शन आएगा ऑनलाइन में ही, सब आपके जो लॉगिन आईडी है उसमें आएगा, ठीक है। तो आप फ्रीज कर लो ऑप्शन को, सीट एक्सेप्ट करो, पेमेंट कर दो इसका थाउजेंड रुपीज़ जो भी है एक्सेप्टेंस फीस, और एडमिशन आपका कंफर्म हो गया, और आप फिर आगे के कैप राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी, you are not eligible for the other rounds, okay, ठीक है। अभी दूसरा इसमें क्या है, देखो यहाँ पर मैंने दो एरो बनाए हैं। Second is accept the allotted seat for the betterment. मान लो कि आपको जे बी एम एस डाला था, आपका सेकंड फोर क्या बोलते हैं दसवां ऑप्शन मिल गया आपको, फॉर एग्जाम्पल कोई भी कॉलेज एक्स वाई जेड एक कॉलेज मिल गया, और इसके आगे आपके पहले जो कॉलेजेस थे, मान लो कि वो था पुम्बा कॉलेज था, इंदिरा कॉलेज था और कुछ कॉलेजेस थे, बट आपको लगता है कि मुझे मेरे स्कोर पर जो आपको स्कोर मिला है कि इंदिरा आपको मिलना चाहिए, ऐसा आपको लगता है, तो आप क्या कर सकते हो, accept the allotted seat for the betterment, this word is keyword, ठीक है ना। तो मान लो ये जो कॉलेज मिला है आपको वो आप कॉलेज ले लो, एक्सेप्ट करो, बट वहां पर फॉर द बेटरमेंट करके ऑप्शन रहेगा, उसे आपको चूज करना है। इसका मतलब क्या कि ये अगर आप चूज करते हो तो accept the seat and choose not freeze, मतलब आपने एक्सेप्ट किया बट फ्रीज नहीं किया, या तो बेटरमेंट के लिए आपको चूज करना है ऐसा। इसका मतलब आप नेक्स्ट राउंड में अप्लाई कर सकते हो, you can participate in the cap round 2। तो आपका ये जो एक्स वाई जेड कॉलेज है वो तो आपके पास है ही, उसे रिटेन कॉलेज बोलेंगे, वो तो आपका कॉलेज है ही। बट नेक्स्ट राउंड में अगर मान लो कि आपको इससे कोई अच्छा कॉलेज मिलता है, इंदिरा पुम्बा या जो भी आपने इसके ऊपर डाले वो अगर मिलता है, तो आपको वो कॉलेज अलॉट किया जाएगा। अगर मान लो आपको कॉलेज सेकेंड राउंड में नहीं मिलता, मतलब बेटरमेंट वाला कॉलेज जो आप चाहते थे कि इंदिरा मिले या और कोई मिले, तो वो आपको नहीं मिलता है, तो आपको जो ऑलरेडी cap round 1 में एक्स वाई जेड कॉलेज मिल चुका है वो आपका इंटैक्ट जैसे है वैसे ही रहेगा, वो आपके हाथ से नहीं जाने वाला। This is called as betterment और float option, फ्लोट भी उसे कहते हैं, बट एक्चुअल जो सीईटी या डीटी यूज करते हैं वो बेटरमेंट उसे बोलते हैं। और बट आपको चूज क्या करना है, accept the seat and choose not freeze, not freeze for the betterment, ऐसा जो भी है इसमें से कुछ तो लिखा होगा वहां पर, वो आपको चूज करना है, ओके। बट यहां पर भी आपको सीट पे मतलब उसका पेमेंट करना होगा थाउजेंड रुपीज, उसका सीट एक्सेप्टेंस फीस थाउजेंड रुपीज है हर जगह, ठीक है। तो ये ऑप्शन चूज करो, थाउजेंड रुपीज and apply for the cap round two. आप कैप राउंड टू में जा सकते हो फॉर द बेटरमेंट। बट जिन्होंने ऑलरेडी ये वाला सीट ले लिया है, फ्रीज खुद ने सेल्फ फ्रीज किया है, वो आगे के राउंड में नहीं जा सकते। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी स्लाइड है, तो स्टार मार्क कर दो और अच्छे से समझ लो इसे, ठीक है। आ, इसका ये जो फोटो है, ये पर्टिकुलर ये वाले स्लाइड का, ये फोटो मैं Telegram Channel पे डालने वाला हूँ, वो आप आपके साथ रख लेना, क्योंकि ये बहुत बात कंफ्यूज होता है कि ये क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे होता है, ठीक है। तो ये अलग से बैठ के मैंने इस प्रकार से ये सब बनाया है, तो आई होप कि इससे आपको क्लैरिटी आ गई है, बेटरमेंट क्या है, फ्रीज फ्लोट क्या चीज़ है, ठीक है। ओनली ये वाले कैटेगरी के स्टूडेंट ही कैप राउंड टू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अभी कैप राउंड टू में क्या होगा फिर, ठीक है। देखो कैप राउंड टू में जो जिनको कैप राउंड वन में कॉलेज मिला ही नहीं, कॉलेज मिला ही नहीं, ठीक है, तो उनको कैप राउंड टू के लिए अप्लाई करेंगे। और जिनको कॉलेज मिला है बट बेटरमेंट चूज किया, they choose the option betterment, तो वो लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मान लो कि किसी ने बेटरमेंट चूज किया है और आपको मिला है कॉलेज एक्स वाई जेड नाम का, तो वो एक्स वाई जेड नाम का यहाँ पर आप जब अप्लाई करेंगे, कैप राउंड टू के लिए अप्लाई करेंगे, तो वो एक्स वाई जेड कॉलेज आपको फिर से फिल नहीं करना है, मतलब वापस से विंडो खुलेगा, आपको आपके पास वापस से तीन सौ ऑप्शन आएंगे, ठीक है ना। जो भी जहाँ जहाँ पर भी सीट खाली है कैप राउंड वन के बाद, तो वो सारे ऑप्शन आपके पास आएंगे, तो वो ऑप्शन में से आपको अप्लाई करना है। और कौन से ऑप्शन अप्लाई करेंगे आप, जो आपको कॉलेजेस, जो आपको कॉलेज मिला था एक्स वाई जेड, जो कैप राउंड वन में ऑलरेडी आपको मिल चुका है, उससे अच्छे कॉलेजेस ही आपको यहाँ पर डालना है। एक्स वाई जेड कॉलेज नहीं डालना, क्योंकि ये तो ऑलरेडी आपके पास है, ये ऑलरेडी आपके पास है। जो कॉलेज आपको लगता है कि अरे ये इस कॉलेज से भी अच्छा है, एक्स वाई जेड कॉलेज से अच्छा है, वही कॉलेज के ऑप्शंस आप यहाँ पर फिल कीजिए, ठीक है ना। तो उसमें से अगर आपको कोई मिलता है तो ठीक है, अगर नहीं मिलता है तो आपके पास ये तो है ही, ये वापस आपको है, तो वापस से ये फिल नहीं करना है आपको। यहाँ पर स्पेसिफिकली नोटिस में ऐसा लिखा है कि not to fill the already allotted college, ठीक है। तो देखो फिर यहाँ पर क्या होता है। अभी अभी मान लो कि कैप राउंड टू के कॉलेज के सारे एडमिशन अप्लाई कर दिया और आपको अलॉटमेंट हो गया, तो अभी अलॉटमेंट हुआ तो क्या क्या हो सकता है। Seat allotted for the first time, जिनको कैप राउंड वन में कॉलेज नहीं मिला उनको यहाँ पर अगर कॉलेज मिला तो आपको एडमिशन ले लेना है, बस काम खत्म, इसके आगे कुछ नहीं है। और जिनको एक्स वाई जेड कॉलेज के बाद उन्होंने बेटरमेंट के लिए अप्लाई किया था, गॉट बेटरमेंट, एडमिशन कंफर्म कर लो, आगे कुछ नहीं है। No betterment, earlier seat retain, मतलब जिन्होंने एक्स वाई जेड कॉलेज आगे के लिए रखा था बेटरमेंट, बट आप उनको बेटरमेंट के लिए का कॉलेज मिला ही नहीं, तो आपको जो मिला है उसे बोलते हैं अर्लियर सीट रिटेन, मतलब ये कॉलेज है तो आपको ये कॉलेज में एडमिशन लेना है, confirm the admission, pay the fees, काम खत्म।
बस इतना ही एडमिशन प्रोसेस है अभी। ओके, आया ध्यान में? दो ही राउंड है, इसके आगे कुछ नहीं है। इसके आगे इंस्टीट्यूट लेवल का राउंड है। तो इंस्टीट्यूट लेवल का राउंड किनके लिए है? जिनका एडमिशन cap round 1 में भी कॉलेज नहीं मिला, cap round 2 में भी कॉलेज नहीं मिला, तो वो लोग एडमिशन के लिए इंस्टीट्यूट लेवल पर जाएंगे। ओके, तो इंस्टीट्यूट लेवल ये यहाँ पर है और इसके डेट्स ये वाले हैं। तो इंस्टीट्यूट जहाँ पर भी सीट्स वेकेंट है after cap round 1, cap round 2, तो पर्टिकुलर कॉलेज उनके वेबसाइट पर, वेबसाइट पर डालेंगे कि ये, ये seats as per the category vacant है, तो आप, आप उनको अप्रोच कीजिए, अप्लाई कीजिए इंडिपेंडेंट कॉलेज में जाकर, और आप खुद उस कॉलेज में एडमिशन आपको लेना है। तो ये उसके लिए ये डेट्स है, ठीक है। और फिर आपको यहाँ पर जो भी कॉलेज है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह वगैरह सब होने के बाद फोर्थ ऑफ जनवरी से आपका कॉलेज स्टार्ट हो जाएगा। तो आया ध्यान में आपको व्हाट इज द प्रोसेस, इस टाइप का प्रोसेस है और इजी प्रोसेस है, थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन किया है इस बार, और बस इतना ही है। आई होप कि आपको सबको क्लैरिटी आ गई है इसमें। तो ये हमने देखा cap round 1 की ये डेट्स है, ये डेट्स आप चेक कर लो और कीप चेकिंग द वेबसाइट, जो महा, महा सीईटी सेल का वेबसाइट है वो आप चेक करते रहो। ये वाला वेबसाइट है, ठीक है ना, महा C E T dot org, महा C E T dot org, ये साइट आप चेक करते रहो। अगर कुछ चेंजेस आते हैं डेट में या कुछ और भी जो भी है तो ये आपको चेक करते रहना है, ठीक है ना। एमबीए सेक्शन इसका, एमबीए और एमएमएस। ओके, तो आई होप कि आपको सबको क्लैरिटी आ गई है, इसमें कुछ बचा नहीं है। तो फिर भी आपको अगर कुछ डाउट डिफिकल्टी हो तो आप, अ, कमेंट सेक्शन में कमेंट डालो, तो मैं उसको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो जो ऑलरेडी बताया है वो वापस से मत पूछना, तो जो भी है आपके क्वेरीज वगैरह, I will definitely try to solve. और कॉलेज प्रेफरेंस और अदर अपडेट्स के लिए आप ये Telegram Channel ज्वाइन कर लो Pride Education के का, और, अ, यहाँ पर आप सर्च करते हो टेलीग्राम में जाकर तो ये आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। ओके, तो that's all from my side. तो आई होप कि आपको सबको ये चीज़ें क्लियर हो गई है। जनरल डाउट्स हमने डिस्कस किए यहाँ पर और बहुत प्रिसाइजली, अ, अम, डिस्कस किए हैं। और कॉलेज का जो भी लिस्ट है, पुणे यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस, मुंबई के कॉलेजेस, दोनों के कंबाइन करके रैंकिंग वाइज कॉलेजेस मैं पोस्ट करूंगा Telegram Channel पे एक दो दिन में, तो you can check, check it, ठीक है ना। So thank you.